हेलो दोस्तों, welcome to cyber tech और मैं हूं आपका दोस्त aijaz shah. फ्रेंड्स, डिस्कस करेंगे shiba inu game पर आज। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस हवाले से कि दोस्तों थोड़ा डिफरेंट टॉपिक है। मैं आपके लिए दोस्तों रोज़ रोज़ सेम टॉपिक लेकर नहीं आता, डिफरेंट टॉपिक्स जो कि एस्पेक्ट्स हैं shiba inu के उन पर ही बात करता हूं। लेकिन उससे पहले प्राइस को तो देखना बहुत ही ज़रूरी होता है। Zero point zero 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 three two पर इस वक्त इसकी प्राइस चल रही है। कल ये थ्री थ्री पर थी, तो अभी आप देख सकते हैं पिछले ट्वेंटी फोर आवर्स का हाई जो है वो उस पर अभी ये प्राइस चल रही है। इसका मतलब ये हो गया कि प्राइस डाउन जा रही है। अब प्राइस जो डाउन जा रही है दोस्तों, सिर्फ shiba की तो जा नहीं रही, पूरी क्रिप्टो मार्केट जो है वो डाउन हो रही है। वैसे ये इस तरह के हाइज जब भी बनते हैं तो दोस्तों करेक्शन होना बहुत ज़रूरी होती है। मतलब यही करेक्शन जो है वो फिर बाद में नए नया बेस बनाती है। यहाँ पर एक बेस बनेगा, फिर उस बेस पे प्राइस जो है वो इससे भी ऊपर जाने के चांसेस बनेंगे। अगर दोस्तों प्राइस इससे नीचे आ जाती है तो फिर बेस उतना ही डाउन होने के चांसेस हैं। वेल, ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर आपको बतानी है। वैसे एक चीज़ है, अगर टेक्निकली देखा जाए या दोस्तों फंडामेंटली देखा जाए तो मेरे ख्याल में कुछ और इंतज़ार जो है वो हमें ज़रूर करना चाहिए। अगर आप shiba inu में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, I mean to say that you should wait till three zero, ठीक है। थ्री टू पर इस वक्त इस वक्त इसकी प्राइस जो है वो चल रही है, लेकिन थ्री जीरो तक मेरा ख्याल है जो है वो आपको वेट करना चाहिए अगर ज़्यादा वेट करना चाहते हैं। वैसे अगर लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड करना चाहते हैं तो अभी भी इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। This is the same thing which I am repeating continuously in my different videos. Shiba Inu की गेम पर दोस्तों जाने से पहले यहाँ पर मैं आपको इसकी सतोशी कुसामा जो है उनकी एक पोस्ट दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं, प्ले साइड स्टूडियोज के साथ इनकी पार्टनरशिप हुई थी गेमिंग जो डेवलपमेंट है उसके लिए। अब ये प्ले साइड क्या है और किस किस्म की गेम और कब आ सकती है, ये एक्चुअली मैंने इस वीडियो में आपके साथ दोस्तों डिस्कस करना है। अगर आप दोस्तों इंटरेस्टेड हैं इस टॉपिक में तो ये वीडियो आपके लिए है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों प्ले स्टूडियो मैंने यहाँ पर लिखा, जैसे ये लिखा है तो आप देख सकते हैं टॉप पर यही आ गया है, इन्हीं की वेबसाइट आ गई है, ठीक है। इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही दोस्तों क्लिक करते हैं तो ये वेबसाइट हमारे सामने आ जाती है और नीचे आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा ये प्ले साइड और shiba inu के नाम से कि मतलब इनकी पार्टनरशिप जो हुई है उस पर है ये। तो ये इनकी एक पूरी पोस्ट जो है मतलब वो हमारे सामने आ जाती है। दिसंबर एट की है, एट्थ ऑफ दिसंबर 2021 की ये पोस्ट है, बल्कि इनकी अनाउंसमेंट है। आपको मैं दिखा देता हूं ज़रा, यहाँ पर आप देख लीजिएगा इसके जो इंपॉर्टेंट्स और दोस्तों हमारे काम के जो पॉइंट्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये देख लें, the strategic agreement with Shiba Inu is fixed price milestone based agreement to develop a multiplayer collectible card game which is plan to released on multiple platforms. अब नंबर वन तो ये कि मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स पर ये गेम रिलीज होगी।
ये चीज़ समझने की है, मतलब मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स एक ही जगह पर ये जो गेम है ये मौजूद नहीं होगी, डिफरेंट जगहों पर डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पर ये मौजूद होगी और आप उसको प्ले कर सकेंगे। नंबर वन ये चीज़ समझे ज़रा। उसके बाद ये है कि कलेक्टेबल कार्ड गेम, मतलब ये कि दोस्तों कलेक्टेबल्स हम कहते हैं एन एफ टीज़ को, जो ten more than ten thousand even हैं, लेकिन अभी टेन थाउजेंड हैं। जो एन एफ टीज़ हैं shiba inu की, उनको लेकर ये गेम बनाई जाएगी, ठीक। उसके बाद ये है मल्टीप्लेयर गेम, बहुत सारे लोग एक साथ एक टाइम पर ये गेम प्ले कर सकेंगे। ये मतलब मैं आपको थोड़ा बता रहा हूं जो इन्होंने हमें बताया है, लेकिन इसके आगे भी कुछ है, वो चीज़ आपको यहां पर मिल जाती है। ये आप देख सकते हैं, the development term will be eight months. अभी यहाँ पर एक चीज़ दोस्तों सोचने की है, अभी मतलब ये भी हो सकता है कि बहुत सारे लोग ये कह सकते हैं, जैसे लास्ट टाइम मैंने एक सैतामा की पोस्ट देखी थी Twitter पर, वो कह रहे थे कि भाई हम पांच गेम्स बना रहे हैं, ठीक। तभी सतोशी ने कहा था कि यार हम तो एक गेम पर बनाने के लिए परेशान हैं, ये पांच कैसे बना रहे हैं या किस किस्म की ये पांच गेम्स हो सकती हैं। तो यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं इनके साथ अभी इनका एग्रीमेंट हुआ है और एग्रीमेंट के बाद आठ महीने इनको लग जाएंगे ये गेम बनाने के लिए। लेकिन ये पार्टनरशिप सिर्फ प्ले साइड के साथ नहीं हुई, विलियम वॉक के साथ अलग हुई है। वो इसका प्लॉट बनाएंगे, क्या करेंगे, असेसमेंट करेंगे, I don't know, लेकिन वो अलग से इसको करेंगे, ठीक। उसके बाद दोस्तों ये चीज़ ज़रा सुन लें कि Playside Studio Limited A S X Play Playside Australia's largest publicly listed video games developer is pleased to announce it has entered into material fixed price work for hire development agreement with Shiba Inu Games. तो ये यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया की एक बहुत बड़ी ये कंपनी है प्ले साइड, जो कि वीडियो गेमिंग वगैरह बनाते हैं। ये चीज़ भी यहाँ से क्लियर होती है, ठीक। ये मतलब इधर उधर की बातें नहीं है, मैं आपको ये किसी ने भी शायद आपको पूरी ये नॉलेज नहीं दी होगी, लेकिन मैं आपको पूरा ये पढ़कर बता रहा हूँ, आप यहाँ पर देखिएगा ज़रा। Under the agreement, Playside will provide production, design, engineering, art, user interface and experience development services to Shiba Inu Games on a new game title during the eight months term of the agreement. The development of the game will draw from the art of the Shiba Inu token, Shiboshi NFT will future card collections. जरा इसको समझ लेते हैं। अंडर द एग्रीमेंट क्या चीज़ है, मतलब ये क्या प्रोवाइड करेंगे दो, दोस्तों इन्होंने करनी है design, engineering, art, user interface और experience development services Shiba Inu games. अब मतलब जो भी इंजीनियरिंग होगी इसमें सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग होगी, जाहिर सी बात है, ठीक है, वो ये प्रोवाइड करेंगे। आर्ट, कलरिंग होती है, डिफरेंट चीज़ें जो होती हैं, आर्ट इसमें होता है, हर चीज़ में आपको पता है कि आर्ट होता है, तो वो भी वो प्रोवाइड करेंगे। यूज़र इंटरफेस कैसा होना चाहिए, कितना तगड़ा होना चाहिए, वो भी ये मतलब इसमें करेंगे। डिज़ाइन पूरी ये चीज़ करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर जो चीज़ मिलती है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। The development of the game will draw to the art of Shiba Inu token Shiboshi NFT, जो कि मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि शिबोशी जो एनएफटीज है उसमें वो शामिल होंगी, ठीक है, उनके बगैर नहीं बनेगी। अब यहाँ से एक चीज़ दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट होगी, जो चीज़ आपको समझ में मतलब ज़रूर आनी चाहिए, वो ये कि एनएफटीज अगर दोस्तों गेम में यूज़ होती हैं तो एनएफटीज में भी बाय करनी पड़े, ठीक है, मतलब जाहिर सी बात है, बाय करेंगे तो आपको बाय करने के लिए shiba inu में भी बर्न करने पड़े, जो भी बाय करेगा shiba inu burn करने पड़ेंगे थोड़े बहुत। उसके बाद गेमिंग में मतलब आप गेम बाय करते हैं तो भी आपको shiba inu burn करने पड़ेंगे। ये सारी चीज़ें यहाँ पर पॉसिबल हैं। That's why I am making video on this topic कि आपको मैं चीज़ें समझा सकूँ how Shiba Inu can touch one rupee milestone, ठीक। उसके बाद ये कि स्ट्रेटजी एंड बैटल मैकेनिक्स, अब यहाँ पर बैटल भी होगी, एनएफटीज जो है वो कलेक्टिबल्स भी होंगे, उनकी मल्टीप्लिकेशन, डिफरेंट चीज़ें यहाँ पर हो सकती हैं। The multiplayer collectible card game CCG is planned to be deployed on multiple platforms with a purpose launch date in quarter one FY23। अब ये FY23 I don't know what is it, but I think that quarter one for year 2023, अगर ऐसा है तो फिर तो ये आठ मंथ से ज़्यादा हो जाता है, ठीक। लेकिन अगर आठ मंथ में होता है तो फिर ये अगस्त सितंबर तक हमारे सामने ये गेम आ जानी चाहिए। लेकिन what is 23, मतलब मैं अभी समझ नहीं सका। ये सवाल ज़रूर करूंगा, मुझे अगर कहीं से जवाब इसका मिल जाता है, अगर आपके पास है तो नीचे आप कमेंट में लिख सकते हैं। उसके बाद ये है कि ये एक फिक्स प्राइस गेम है। फिक्स प्राइस से मतलब ये हुआ दोस्तों कि ये shiba inu की जो टीम है वो इनको पे करेगी, एक फिक्स प्राइस पे करेगी। भाई फॉर एग्जांपल आपको हम वन लाख डॉलर दे रहे हैं या टू लाख दे रहे हैं, फाइव लाख डॉलर दे रहे हैं, जितने भी दे रहे हैं, लेकिन वो उसको दे के और ये अपनी गेम बनवा के अपनी जान छुड़ाएंगे। ये नहीं है कि मतलब ये इनसे जितनी भी शेयरिंग होगी, पैसे जो बनेंगे वो इनको शेयर करेंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। ये यहाँ पर चीज़ क्लियर आउट लिखी हुई है, आप खुद देख सकते हैं। उसके बाद यह है कि PlaySide continues to collaborate with strategic partners to develop games using the latest trends, ठीक है। लेटेस्ट ट्रेंड्स में मतलब ये गेम्स बनाने जा रहे हैं और लेटेस्ट ट्रेंड क्या है ये आप खुद आगे देख लीजिएगा। That are shaping the future of the gaming industry with booming global trends such as the metaverse and the growing popularity of the new technologies including cryptocurrencies, uh, non-fungible tokens, NFTs and blockchain gaming. New opportunities in games continue to emerge. अब खुद आपने ऊपर देख लिया दोस्तों कि मेटावर्स से रिलेटेड ये गेम होगी, नॉन फंजिबल टोकन जैसे ये हो गया, एनएफटीज में ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। उसके बाद दोस्तों ये shiba inu के बारे में लिखा हुआ है कि shiba inu एक डिसेंट्रलाइज्ड टोकन है। जाहिर सी बात है ये डिसेंट्रलाइज्ड है और कम्युनिटी बेस्ड है, हम चला रहे हैं, कोई भी बड़ी कंपनी जो है वो नहीं बना रही। लेकिन ये है कि अब गेमिंग की वजह से क्योंकि ये इनको फॉर एग्जांपल प्ले स्टोर पर जाना पड़ता है या फिर एप्पल स्टोर पर जाना पड़ता है, अपनी गेम ये वहाँ पर रखेंगे तो इनको कंपनी बनना पड़ जाएगा। वो थोड़ी देर के लिए होगा, मतलब एक तरह से होगा, लेकिन उस कंपनी बनने का भी हमें और आपको फ़ायदा हो सकता है दोस्तों। So these things are possible. मैंने मेरा ख्याल है कि आपको इसके बारे में पूरी जो भी जानकारी यहाँ पर मिल सकती थी गेमिंग के बारे में वो आपको दी है। अब यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ ये है कि ब्लॉकचेन पर ये जैसे ही गेम आएगी तो ब्लॉकचेन पर नहीं होगी, ठीक है, ये अलग से होगी। लेकिन उसके बाद क्योंकि ये आप देख सकते हैं मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स यहाँ पर लिखा हुआ है, तो उसके बाद इसको ब्लॉकचेन पर भी लाया जा सकेगा। मेरा एक और यहाँ पर अपना आइडिया है, इन द फ्यूचर.
May be Shiba Inu team जो है दोस्तों सिर्फ एक गेम नहीं बल्कि मल्टीपल गेम्स भी हमारे लिए लॉन्च करे, जहां मतलब क्योंकि अब माइलस्टोन एक बन चुका है सबका, वो ये है कि shiba inu की प्राइस को कम से कम वन सेंट तक, मतलब वन रुपी या दो रुपीज़ तक लेकर जाया जाए। अगर वहां तक ये shiba inu चला जाता है, अगर यही माइलस्टोन है दोस्तों, तो फिर बहुत सारे जो है वो तरीके अपनाए जाएंगे shiba inu को बर्न करने के लिए, क्योंकि हम सबको पता है कि बर्निंग के अलावा it is looking it looks impossible के मतलब जल्द ही कोई इसकी प्राइस यहाँ पर पहुंच जाए। इसलिए दोस्तों गेमिंग को आपने यहाँ पर समझा किस तरह की गेम हमारे सामने आ सकती है, और मेरा ख्याल है कि जो मेरा टॉपिक था मैंने अपना क्लियर कर दिया है यहाँ पर। आपको ज़रूर ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।